तो हेलो गाइस, technicaltherapy में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल में Music Player App kaise use करेंगे। गाइस, अगर आपको भी इस ऐप के बारे में जानना है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और वहां पर जाने के बाद आपको सर्च करना है Music Player. तो आपके सामने ये ऐप आ जाएगी। पहले तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर दीजिए। इसे कैसे use करेंगे, इसमें क्या-क्या होता है, मैं आज आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो गाइस, डाउनलोड करने के बाद जब आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बहुत सारे कलर्स मिलते हैं। यहाँ पर आपको जो भी कलर्स चाहिए और आप उस कलर्स को यहाँ से आप सेलेक्ट कर दीजिए। तो गाइस, मैं यहाँ से पिंक कलर को सेलेक्ट करता हूँ। मैंने यहाँ पर पिंक कलर सेलेक्ट कर दिया। पिंक कलर हमारे यहाँ पर लग चुका है। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको परमिशन अलाउ करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप पहले तो तो गाइस यहाँ से आप परमिशन को पहले तो अलाउ कर दीजिए। हमने यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर दिया, ठीक है। पर अलाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ बहुत सारी कैटेगरीज मिलती है। यहाँ पर आपको album, artist, song, folder, recent, जितनी भी फोल्डर होगी, फाइल होंगी, वो यहाँ पर आपको सारी देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आपको एल्बम पर क्लिक करते हैं तो एल्बम में जो भी सॉन्ग है वो यहाँ पर मिलते हैं। आर्टिस्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर जो भी आर्टिस्ट में जो भी यहाँ पर सॉन्ग है वो मिलते हैं। सॉन्ग यहाँ पर सॉन्ग जो भी होंगे हमारे फाइल में वो यहाँ पर लाइब्रेरी में सॉन्ग होंगे वो मिलेंगे। फोल्डर पर क्लिक करते हैं आपके फाइल, आपके यहाँ पर फ़ोन में जितने भी फोल्डर होंगे वो सारे फोल्डर यहाँ पर आपको मिलेंगे। इसी तरह से यहाँ पर वीडियोस, यहाँ पर रिसेंट, यहाँ पर आपको बहुत सारे जितने भी यहाँ पर, यहाँ पर ऊपर की तरफ कैटेगरीज मिलती है आपको यहाँ पर सारे देखने को मिलेंगे। ऊपर की तरफ आपको मिलता है थ्री लाइन का ऑप्शन। थ्री लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको लाइब्रेरी, यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट, यहाँ पर आपको drive mode, timer, M P three cutter, themes, recorder, इन सारे को भी आप use कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लाइब्रेरी में यही सारी लाइब्रेरी में जो ही आपको यहाँ पर अभी मैंने दिखाई थी कैटेगरीज वो यहाँ पर मिलती है। यहाँ पर आपको प्ले लिस्ट पर क्लिक करते हैं, यहाँ से आप प्ले लिस्ट क्रिएट कर सकते हो, प्ले लिस्ट बना सकते हो। यहाँ पर आपको नीचे ड्राइव मोड मिलता है, ड्राइव मोड में भी आप कर सकते हो। यहाँ पर टाइमर लगा सकते हो। अगर आपको किसी भी गाने को आपको एम पी थ्री में कट करना है तो आप एम पी थ्री में कटर भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको थीम चेंज करनी है तो यहाँ से आप थीम चेंज कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग करना है तो इसमें आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग देखना है तो आप रिकॉर्डिंग देख भी सकते हो। सेटिंग्स पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपकी इस ऐप की जो भी सेटिंग्स होती है वो यहाँ पर सारी सेटिंग्स मिलती है। यहाँ पर आपको कलर्स मिलते हैं, सेकेंडरी कलर मिलती है, यहाँ पर आपको शेक एक्शन मिलता है, लाइब्रेरी, ड्राफ्ट फुल प्लेलिस्ट मिलती है। यहाँ पर जो भी सेटिंग्स होती है सारी सेटिंग्स यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, इन्हें आप use कर सकते हैं। ऊपर की तरफ आपको सर्च बार का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको प्ले कर सकते हो, ऑल सॉन्ग को प्ले कर सकते हैं, एक साथ इस ऐप को सेंड कर सकते हैं दूसरों में, इसकी सेटिंग्स वगैरह भी देख सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आप इस ऐप को use कर सकते हैं। आपको हमारा ये वाला वीडियो कैसा लगा comment में बता देना।